हेलो डिवाइन सॉल्स, आज मैं अपने चैनल पर एक बहुत ही अमेजिंग सक्सेस स्टोरी लेकर आई हूँ। एक ऐसी लड़की की जो हमेशा सैड रहा करती थी, जो हमेशा डिप्रेस्ड रहा करती थी, जो हमेशा लोनली रहती थी, किसी से बात नहीं करती थी, ना उसके कोई फ्रेंड्स थे, ना वो कहीं आती जाती थी, ना किसी से बात करती थी। self Love का जिसे दूर दूर तक पता नहीं था, जो खुद को हमेशा इंसल्टेड फील किया करती थी। कोई कुछ भी कह देता था तो बहुत छोटी छोटी बातों पर रोना, सबसे छुप जाना, किसी के सामने नहीं आना, किसी से अपनी बात शेयर ना कर पाना, सारी मतलब बुरी बुरी आदतें थी। एंड हो सकता है आप में से बहुत से लोग इस स्टोरी से रिलेट करें, कनेक्ट फील करें। मतलब उसकी लाइफ एकदम बोरिंग, जो ज़िंदगी से बहुत दूर थी, जिसे जीना आता ही नहीं था, जो ऐसे माहौल में बड़ी हुई थी जहाँ लड़के लड़कियों में भेदभाव, बात बात पर रोक टोक, बात बात पे इंसल्ट, जिसे हमेशा लो फील कराया जाता था, जिसे हमेशा अगली फील कराया था, जिसे ब्यूटी का मतलब ही नहीं पता था, जिसमें कोई कॉन्फिडेंस नहीं था। एक ऐसी लड़की जिसे दुनिया से डर लगता था, जिसे सबसे डर लगता था, जो घर से बाहर निकलने में भी डरती थी, जिसकी लाइफ में सिर्फ प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स थी, ना कोई फ्रेंड्स, ना कोई family support, good feeling, self love जैसी चीज़ों का कोई अता पता ही नहीं था। आज उस लड़की की बहुत ही मिराक्यूलस और बहुत ही बड़ी सक्सेस स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। एंड गाइज, वो लड़की कोई और नहीं, मैं खुद हूँ। एक ऐसी लड़की जिसकी कभी कोई आइडेंटिटी नहीं थी, लाइफ में हर जगह सिर्फ स्ट्रगल था, रिश्तों में अपने खुद के पेरेंट्स के साथ रिश्ते ख़राब थे, भाई बहन के साथ रिश्ते ख़राब थे, जो हर चीज़ के लिए हमेशा स्ट्रगल किया करती थी, चाहे अपने रिस्पेक्ट के लिए, चाहे अपने हक के लिए। ड्रीम्स जैसी तो कोई चीज़ थी ही नहीं। मनी के लिए, फ्रीडम के लिए, स्पेस के लिए, हर चीज़ में दूसरों का इंटरफेरेंस। एंड ऐसा ऑलमोस्ट बहुत सारे घरों में, हाँ, मिडिल क्लास फैमिलीज़ में एंड बहुत ही ऑर्थोडॉक्स काइंड की जो फैमिली होती है, उन सभी फैमिलीज़ में ऐसा ही इन्वायरमेंट होता है, जो कि बहुत सी नॉर्मल बात है। मतलब इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं गर्ल्स के लिए कि अगर मैं गिनाने लगूँ तो प्रॉब्लम्स की लिस्ट कभी ख़त्म ही ना हो। मैं एक ऐसी ज़िंदगी जी रही थी जहाँ सिर्फ प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स थी, मतलब ज़िंदगी सिर्फ ख़त्म हो चुकी थी, ज़िंदगी से हारी हुई, जो हमेशा सुसाइड करने के बारे में सोचा करती थी। कभी लुक्स को लेकर लोगों के बुरे बुरे कमेंट्स, तो कभी कम वेट को लेकर बुरे बुरे कमेंट्स, तो कभी किसी चीज़ को लेकर, कभी शादी को लेकर, कभी किसी चीज़ को लेकर, हमेशा सब लोग सिर्फ बुरा फील कराते थे, लो फील कराते थे।
एंड आज मेरी लाइफ इतनी ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हो गई है कि मैं खुद एक Life Coach बन गई हूँ, एक Ho'oponopono हीलर बन गई हूँ, बहुत सारे लोगों के लिए एक रे ऑफ होप बन गई हूँ, मोटिवेशनल कोच बन गई हूँ, स्पेशली उन गर्ल्स के लिए जो कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में, घर में, शादी में किसी भी तरह का स्ट्रगल कर रही हैं। मेरी लाइफ में ये सारे positive changes law of attraction की वजह से आए हैं। एक टाइम था जब मैं हमेशा डरी सहमी रहती थी, शादी पार्टीज़ में जाने से डरती थी, किसी भी रिलेटिव के यहाँ जाने से डरती थी, किसी की शादी में कोई डांस करने के लिए बोलता था तो मैं जाकर छुप जाया करती थी कि कहीं कोई मुझे डांस करने के लिए ना कह दे या कोई मुझे फोर्स ना करे। किसी से बात करने का कॉन्फिडेंस नहीं था मुझमें बिल्कुल भी। आज वही लड़की इतनी चेंज हो गई है। मैंने law of attraction की ढेरों टेक्निक्स अप्लाई की, ढेरों वीडियोस देखे यूट्यूब पर, ढेरों कोर्सेज ज्वाइन किए, हीलिंग कोर्सेज किए, खुद को हर तरह से हील किया, खूब Meditation किया, अपनी सेल्फ टॉक को बिल्कुल चेंज किया, अपने सारे रिश्तों को सुधारा, अपनी फैमिली में नए नए फ्रेंड्स बनाए, बाहर आना जाना स्टार्ट किया, लोगों से मिलना जुलना स्टार्ट किया। एंड सबसे बड़ी बात, अब मेरी जो सबसे बड़ी वीकनेस थी मेरी लोनलीनेस, मैंने उसको अपनी स्ट्रेंथ बनाया, खुद पर काम किया, खुद को चेंज किया, खुद को एक्सेप्ट किया, खुद को प्यार करना स्टार्ट किया, तब जाकर मेरी ये दुनिया बदली। लाइफ इतनी ज़्यादा चेंज हो गई है कि अभी रिसेंटली मेरे कज़न की मैरिज में हर फंक्शन में मैंने इतना एंजॉय किया है, इतना डांस किया है कि मैंने संगीत के फंक्शन में इवन स्टेज पर जाकर सोलो परफॉर्म किया। मेरी लाइफ में पहली बार, पहली बार बिना घबराए, बिना दुनिया की परवाह किए, बिना ये सोचे कि लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे, मैंने हर मोमेंट को एंजॉय करना सीख लिया, हर मोमेंट को जीना सीख लिया और हमेशा खुश रहना सीख लिया। इतना खुश रहना कि इवन Happiness मेरा परमानेंट नेचर बन गई है। बिना कुछ प्लान किए मुझे जो चाहिए होता है वो सब कुछ मुझे मिल जाता है। मैंने इतनी सारी चीज़ें मैनिफेस्ट कर ली है, ट्रिप्स मैनिफेस्ट कर ली है, मैंने ढेरों मटीरियलिस्टिक चीज़ें मैनिफेस्ट कर ली है, मनी, फ्रेंड्स, शॉपिंग, इवन अपने लिए फ्रीडम मैनिफेस्ट कर ली है। एक टाइम पर हमेशा सुसाइड का सोचने वाली लड़की आज लोगों को जीना सिखा रही है, लोगों को खुश रहना सिखा रही है, लोगों को हमेशा पॉजिटिव रहना सिखा रही है। मेरे आसपास कोई भी लोग आते हैं, चाहे मेरे नेबर्स हों, चाहे मेरे रिलेटिव्स हों, चाहे मेरे घर में कोई भी हो या कोई भी हो, मैं सब लोगों को सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव रहना सिखाती हूँ। क्योंकि गाइज हम क्या गलती करते हैं कि हम हमेशा निगेटिव सोचते रहते हैं और अनजाने में ही law of attraction को अपने अगेंस्ट में अप्लाई कर रहे होते हैं। एंड हम जो सोचते हैं, हम जो बोलते हैं, हम जो फील करते हैं, वही एक्सपीरियंसेस हमारी लाइफ में मैनिफेस्ट होते रहते हैं।
हमें हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए, हमें हमेशा वही सोचना चाहिए जो हम चाहते हैं। और जब हमारा फोकस वांटेड चीज़ों पे होता है तो हमारी ज़िंदगी में सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली अच्छी होने लगती हैं। और मेरी लाइफ में ये पॉजिटिव चेंजेस तब आए जब मैंने डिसाइड किया कि अब मुझे अपनी लाइफ बदलनी ही है, मुझे अपनी लाइफ वैसे जीनी है जैसे मैं चाहती हूँ, मुझे दूसरों के तरीके से ज़िंदगी नहीं जीनी है, मुझे मेरी ज़िंदगी मेरे तरीके से जीनी है। एक टाइम था मैं सालों साल ब्यूटी पार्लर नहीं जाया करती थी और आज वो टाइम है मेरा जब मन करता है, इवन मैं एवरी मंथ हेयर कट कराती हूँ। और मुझे हमेशा कहीं भी जाती हूँ, इवन मैं सलून में जाती हूँ तो मुझे वीआईपी ट्रीटमेंट मिलता है हमेशा। एक लड़की जो हमेशा खुद को इग्नोर फील किया करती थी, जिसे कभी कोई नोटिस नहीं करता था, आज उसे हर जगह वीआईपी ट्रीटमेंट मिलता है। किस वजह से? सिर्फ और सिर्फ उसकी खुद की positive thinking की वजह से। एक बार मैं अपनी फ्रेंड के साथ सलून गई एंड मेरी फ्रेंड ने नोटिस किया कि मुझे दूसरे कस्टमर्स के मुकाबले ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रही है, ज़्यादा स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहा है। And she told me that and she asked me the reason. तब मैंने रियलाइज़ किया कि ये self Love का और मेरी positive thinking का इफ़ेक्ट है कि मैं हमेशा अच्छा सोचती हूँ खुद के बारे में भी और दूसरों के बारे में भी। दूसरों को भी हमेशा ब्लेस करती हूँ, उन्हें हमेशा ग्रैटिट्यूड पे करती हूँ। इसलिए मुझे हर जगह हमेशा अच्छा बिहेवियर मिलता है लोगों से। उसके बाद मुझे समझ में आया कि self Love कितना ज़्यादा पावरफुल है।
तब से मैंने self Love और ज़्यादा करना स्टार्ट कर दिया। गाइस, self Love इतना ज़्यादा पावरफुल है कि ये आपको बहुत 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 मिरेक्युलस Transformation दे सकता है।
Transformation दे सकता है। ये आपके लुक्स चेंज कर सकता है, आपको ब्यूटीफुल बना सकता है, आपको बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स दिला सकता है, आपको बहुत सारी सक्सेस दिला सकता है, आपको नेम फेम दिला सकता है, आपको मनी दिला सकता है, आपको आपकी डिज़ायर्ड जॉब दिला सकता है, आपको आपका डिज़ायर्ड पार्टनर मैनिफेस्ट करा सकता है, आपके सारे रिश्ते सुधार सकता है। वो लोग जो हमेशा कंप्लेन करते रहते हैं कि उनकी लाइफ में कुछ भी सही नहीं है, उनकी किसी के साथ नहीं बनती, उनके रिश्ते किसी के साथ अच्छे नहीं हैं, या उनके पार्टनर उन्हें इम्पोर्टेंस नहीं देते, या उनके पार्टनर उनसे ठीक से बात नहीं करते, या उन्हें टाइम नहीं देते, या उन्हें रिस्पेक्ट नहीं करते, उनके लिए सबसे बड़ा मैसेज ये है कि उनमें self Love की कमी है। वो खुद को ही एक्सेप्ट नहीं करते, वो खुद से ही प्यार नहीं करते। और अगर आप खुद से प्यार नहीं करेंगे, खुद को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, तो आप दूसरों से ये एक्सपेक्ट कभी भी मत करिए कि आपका पार्टनर आपको इम्पोर्टेंस दे या आपको प्यार करे। हमें ज़रूरत है सबसे पहले खुद से प्यार करने की, क्योंकि अगर हम खुद से प्यार करेंगे तभी हम दूसरों से प्यार कर पाएंगे, तभी हम दूसरों में अच्छाइयाँ देख पाएंगे। अगर हम दूसरों को हमेशा ब्लेम करते रहते हैं, कंप्लेन करते रहते हैं, इसका मतलब हम में self Love की कमी है और हमें सबसे पहले self Love ही करना चाहिए, तभी हम दूसरों में अच्छाइयाँ देख पाएंगे और उन्हें अप्रिशिएट कर पाएंगे। self Love हमें अप्रिशिएट करना भी सिखाता है, खुद को भी और दूसरों को भी।
और जब हम अप्रिशिएट करने लगते हैं, जब हम अच्छाइयों पर फोकस करने लगते हैं, तब हम अलाइनमेंट में ईजीली आ पाते हैं। और जब हम अलाइनमेंट में आ जाते हैं तो हमारी सारी विशेष ऑटोमेटिकली मैनिफेस्ट होने लगती है, हमारी लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स अपने आप ख़त्म होने लगती है। lawofattraction में self Love बहुत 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 ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। It's an art of life. Self love आपको सब कुछ दे सकता है। जब आप self Love करने लगते हैं तब आप मैग्नेट बन जाते हैं, happiness magnet, success magnet, money magnet. क्योंकि जब आप इतने प्यारे हो जाएंगे, आप चारों तरफ लव की, Happiness की फ्रीक्वेंसी रेडिएट करने लगेंगे, तो सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगी। आप मैग्नेट बन जाएंगे और सारी चीज़ों को आप अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगेंगे। फिर चाहे वो अच्छे रिश्ते हो या मनी हो या परफेक्ट हेल्थ हो या कुछ भी चीज़ हो, जो भी चीज़ आपको चाहिए वो सबको आप, आपको आसानी से मिलने लगेगी। मैंने self Love से अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें मैनिफेस्ट की हैं एंड रिसेंटली मैंने कुछ ट्रिप्स भी मैनिफेस्ट की हैं जिसे मैं अगले वीडियो में शेयर करूंगी। एंड गाइज, अभी इसी वीक में मैं Ho'oponopono classes स्टार्ट कर रही हूँ। अगर आप चाहें, अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप मुझे व्हाट्सएप पर पिंग कर सकते हैं या फिर आप कमेंट बॉक्स में भी शेयर कर सकते हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मेरी अगली मैनिफेस्टेशन स्टोरी के साथ। तब तक के लिए bye bye, God bless you all.